चलिए अब शुरू करते हैं इक्कीसवां अध्याय, पत्र लेखन, Letter Writing. जैसे कि बच्चों, हम सभी को कभी ना कभी पत्र लिखने की जरूरत पड़ती है। कभी हम अपने मित्रों को, कभी हम अपने रिश्तेदारों को या परिवार को जो हमसे दूर होते हैं उनको हम पत्र लिखते हैं। पत्र हम क्यों लिखते हैं? ताकि कि हम अपना संदेश या समाचार उन पर पहुंचा सकें। कभी-कभी बच्चों, हमें व्यापार या किसी कार्य के संबंध में भी पत्र लिखना होता है। जैसे कि हम अपने प्रधानाचार्य जी को पत्र लिखते हैं जब भी हमें छुट्टी लेनी होती है। इसी तरीके से हमें कभी-कभी जरूरी कामों के लिए भी पत्र लिखना पड़ता है। अतः पत्र को लिखते समय बहुत सारी बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। पत्र लिखने वाले को बाईं ओर ऊपर के कोने में अपना पता और तारीख साफ-साफ लिखनी चाहिए। जिससे पत्र लिखा जा रहा है उसके लिए उचित संबोधन व अभिवादन का प्रयोग करना बहुत आवश्यक है। पत्र की जो भाषा होनी चाहिए वो सहज, सरल व स्पष्ट होनी चाहिए। जब पत्र हमारा पूरा हो जाए तो नीचे बाईं ओर पत्र लिखने वाले को अपना नाम लिखना चाहिए। पत्र पाने वाले का नाम व पता, पिन कोड नंबर आदि पत्र के बाहर बने स्थान पर साफ-साफ अक्षरों में लिखना बहुत जरूरी है। तो बच्चों, ये सारी बातें बहुत जरूरी हैं जब भी हम पत्र लिखते हैं। चलिए देखते हैं। सेवा में श्रीमती मालती देवी, 55 नेहरू मार्ग, गांधीनगर, अंबाला, पिन कोड 9 कृष्णपाड़ा, दिल्ली, 5 मई। ये परम पूज्य माता जी सादर प्रणाम, पिताजी को प्रणाम, आपकी बेटी मालविका। इस तरीके से हमें साफ-साफ अक्षरों में पता लिखना चाहिए। चलिए अब कुछ पत्र के नमूने देखते हैं व उन्हें ध्यान से पढ़िए।
उपहार भेजने पर मामा जी को धन्यवाद पत्र। सबसे पहले हम पता लिखेंगे, उसके बाद हम संबोध करेंगे आदरणीय मामा जी। सादर प्रणाम। यहाँ सभी कुशल हैं और ईश्वर से आपके सपरिवार कुशलता की कामना करते हैं। मामा जी, कल जब सभी मुझे जन्मदिन की शुभकामनाएँ दे रहे थे, तभी डाकिया आया और उसने आपका भेजा हुआ पार्सल दिया। मैंने उसे खोला तो उसमें एक सुंदर घड़ी थी। ऐसा सुंदर उपहार मैंने तुरंत उसे अपनी कलाई पर बाँध लिया। मामा जी, घड़ी सभी को पसंद आई। इस उपहार के लिए आपकी बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे भी घड़ी की जरूरत थी। यह मेरे लिए बहुत उपयोगी है। मैं इसे संभाल कर रखूंगा। मामा जी की सादर चरण स्पर्श व छनी को प्यार। आपका प्यारा अखिल। इस तरीके से आपको पत्र लिखना है। चलिए अब पढ़ते हैं दूसरा। इसमें कक्षा में प्रथम आने पर सहेली को बधाई पत्र। सबसे पहले पता लिखा गया है, फिर प्रिय अंशिका, सप्रेम नमस्ते, तुम्हारा पत्र मिला, पढ़कर बहुत खुशी हुई कि इस वर्ष तुमने कक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई और माँ की ओर से ढेर सारा प्यार और आशीर्वाद। अपने माता पिता को मेरा प्रणाम कहना तथा चिंटू को प्यार। तुम्हारी सखी सुरभि। इस तरीके से ये पत्र लिखा गया है अपनी सहेली को बधाई देने के लिए। चलिए अब आते हैं हम तीसरे पर। इसमें अपने जन्मदिन पर अपने मित्र को बुलाने के लिए पत्र। सबसे पहले पता, फिर प्रिय पुनीत, नमस्ते। तुम्हें याद ही होगा कि 14 सितंबर को मेरा जन्मदिन है। हर वर्ष की तरह इस बार भी मैं अपना जन्मदिन मना रहा हूँ। इस बार मैंने खेल कूद और गीत संगीत का एक कार्यक्रम रखा है। पूजा और हरण के बाद खाने पीने का आयोजन है। तुम समय पर अवश्य पहुँच जाना। मैं तुम्हारी प्रतीक्षा करूँगा। अपनी बहन को साथ में लाना मत भूलना। अपने माता पिता को मेरा प्रणाम कहना। तुम्हारा प्रिय मित्र संजय। इसी तरीके से ये पत्र लिखा गया है अपनी अध्यापिका को छुट्टी के लिए। सबसे पहले सेवा में मुख्य अध्यापिका जी, शिशु निकेतन शास्त्री नगर, लखनऊ। महोदय, सविनय निवेदन है कि कल रात से मुझे तेज बुखार है, अतः मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ। आपसे प्रार्थना है कि आप मुझे दिनांक चार, पाँच और छह जुलाई का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। सधन्यवाद। आपकी आज्ञाकारी शिष्या नेहा गुप्ता, कक्षा तीन आ, चार जुलाई 2020। इस तरीके से ये अध्यापिका को छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखा गया है। चलिए अब आते हैं हम अभ्यास माला पर। इसमें हमें निम्नलिखित को पढ़ के पत्र लिखना है। अपने चाचा जी का पता लिफाफे पर लिखिए। वह दिल्ली में रहते हैं। वे मकान नंबर 59 पुष्कर मार्ग पर रहते हैं। वहाँ का पिन कोड है। यहाँ पे आपको क्या करना है? पता लिखना है लिफाफे पे। इसमें पहले आप नाम लिखेंगे, फिर मकान नंबर 59 पुष्कर मार्ग, फिर नई दिल्ली, फिर आप पिन कोड लिखेंगे। इस तरीके से आपको लिखना है। चलिए अब लिखते हैं दूसरा। घर में आवश्यक कार्य होने के कारण अपने स्कूल की मुख्य अध्यापिका को एक दिन की छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखना है। इसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं। चलिए अब आते हैं गा पर। चित्रकला प्रतियोगिता में प्रथम आने के लिए अपने मित्र को बधाई पत्र लिखना है। ये भी हम कर चुके हैं, आपको उसी तरीके से करना है। अपनी परीक्षा परिणाम के बारे में बताते हुए अपने नाना जी को पत्र लिखना है। ये भी आपको स्वयं करना है। इसके लिए आप मदद ले सकते हैं पुराने पत्रों से।